नमस्कार, आज मैं यहाँ स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के डॉक्टर महादेवन के साथ हूँ। आपका स्वागत है, डॉक्टर महा।
नमस्कार।
मेरे साथ उपस्थित होने के लिए आपका धन्यवाद। आइए बात करते हैं कि किसी नए रोगी या ऐसे रोगी का इलाज कैसे करना चाहिए, जिसकी स्थिति अचानक और अकस्मात रूप से बदली हो और जहाँ बीमारी की गंभीरता और बीमारी का कारण अज्ञात हो। चाहे आपातकालीन विभाग, चिकित्सालय या अस्पताल हो, जब हम नए रोगी या ऐसे रोगी से मिलते हैं जिसकी स्थिति अकस्मात रूप से बिगड़ी हो, तो हमें तुरंत तीन चीज़ें एक साथ करनी चाहिए। ये तीन चीज़ें हैं बीमारी का कारण और गंभीरता समझने के लिए रोगी की जाँच करना, यह देखना कि रोगी अभी बीमार है या कि वह कुछ ही मिनट या घंटों में बीमार हो सकता है, और उस स्थिति के लिए तैयारी करना, और जिन रोगियों को बीमार वर्गीकृत किया गया है उनका स्थायीकरण करने की शुरुआत करना। अतः अनजान या अवर्गीकृत रोगी के लिए हमारा इलाज का तरीका किसी समुदाय, चिकित्सालय या अस्पताल में परिचित रोगी के मुकाबले अलग होता है। अनजान रोगियों में हम जाँच करते हैं, उनकी बीमारी के कारण और गंभीरता के बारे में सोचते हैं, और साथ में उनका उपचार एवं स्थायीकरण करना शुरू करते हैं, यह जाने बिना कि रोगी की बीमारी का असली कारण क्या है। जब एक साथ कई काम किए जा रहे हों, यह बहुत महत्वपूर्ण है कि जाँच के लिए व्यवस्थित आधार का इस्तेमाल किया जाए, जिसमें हर रोगी के लिए एक ही तरीका अपनाया जाए। इससे हमें महत्वपूर्ण बातों को न भूलने और महत्वपूर्ण खोज को न चूकने में सहायता मिलती है। जैसे ही हम अपने रोगी से संपर्क करते हैं, हम ऐसे कई संकेत पहचान लेते हैं जिनसे हमें समझ आता है कि रोगी बीमार है या नहीं। रोगी के सामान्य रूप रंग देखने से यह निश्चित करने में सहायता मिलती है कि वो बीमार है या नहीं। परंतु यह एकदम अचूक नहीं है। अतः उनकी सामान्य उपस्थिति को देखने के उनकी हम एक छोटी सी जाँच करते हैं जिसे हमें लगभग हर रोगी के लिए दोहराना चाहिए। डॉक्टर माहा, रोगी की सामान्य उपस्थिति की जाँच करते समय आप किन बातों पर ध्यान देते हैं?
मैं देखता हूँ कि रोगी लंबे समय से बीमार है या स्वस्थ नजर आ रहा है, और मैं कुछ चीजों के संकेत खोजता हूँ जैसे चिंता, नींद न आना, श्वसन थकान और डायफोरेसिस मतलब पसीना आना।
हम एक छोटी जाँच शुरू करते हैं जिसका पहला कदम होता है एवीपीयू वर्गीकृत सिस्टम के माध्यम से रोगी की चेतना के स्तर का तीव्र आंकलन। एवीपीयू का अर्थ है सतर्क, अलर्ट, मौखिक, वर्बल, आवाज़ के प्रति प्रतिक्रिया, दर्द, पेन, केवल दर्दनाक उत्तेजनाओं पर प्रतिक्रिया और गैर अनुक्रिय, अनरिस्पॉन्सिव। डॉक्टर माहा, आप हर एक एवीपीयू वर्ग का आंकलन कैसे करना पसंद करते हैं?
यह आंकलन करते समय कि रोगी सतर्क है या नहीं, मैं देखना पसंद करता हूँ कि उनकी आँखें खुली हैं या नहीं और वे अपने वातावरण एवं चिकित्सक, यानी कि मुझ पर, ध्यान दे रहे हैं या नहीं। फिर, यदि यह स्पष्ट है कि वे अपने वातावरण पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, मैं हेलो कहकर उनका अभिवादन करता हूँ और अगर वे मेरी आवाज़ का जवाब देते हैं, तो मैं उन्हें मौखिक रूप से अनुक्रिय वर्गीकृत करता हूँ।
इसके पश्चात अगर वे मेरी आवाज़ का जवाब नहीं देते तो मैं कोई गैर हानिकारक उत्तेजनाएँ प्रदान करने की कोशिश करता हूँ, जैसे कि उनके अंगूठे के नाखून को चूटना या अपने टखने से उनकी उरोस्थि को मलना, यह देखने के लिए कि वे अनुक्रिया देते हैं या नहीं। यदि वे दर्द के उत्तेजन की दो कोशिशों से अनुक्रिय नहीं होते तो मैं उन्हें गैर अनुक्रिय वर्ग में वर्गीकृत करता हूँ। जिन रोगियों को मैं पी, यानी दर्द से उत्तेजन पर अनुक्रिय होना, मैं वर्गीकृत करता हूँ, और जो अनुक्रिया नहीं दिखाते, उन्हें मैं अपने मन में बीमार वर्गीकृत करता हूँ।
जब हम चेतना के लिए एवीपीयू आंकलन कर लेते हैं, तब हम एबीसी यानी वायुमार्ग, एयरवे, सांस लेने, ब्रीदिंग और रक्त संचार, सर्कुलेशन का आंकलन करना शुरू करते हैं। यदि रोगी सामान्य रूप से बात कर रहा है तो वायुमार्ग को साफ और खुला मानें। यदि वे ठीक से बोल नहीं पा रहे तो आप उनके मुंह के अंदर देखकर उनके वायुमार्ग की जांच कर सकते हैं। वायुमार्ग जांचने और किसी प्रकट बाधा को हटाने के बाद आप रोगी के सांस लेने का आंकलन करेंगे। डॉक्टर माहा, आप आमतौर पर सांस लेने का आंकलन कैसे करते हैं?
मैं तलाश करता हूँ तीव्र श्वसन गति की जो सामान्यतः एक मिनट में 25 सांसों से ज़्यादा होती है। तिपाई स्थापन की मतलब क्या रोगी पीठ सीधी और हाथ घुटनों पर रख के बैठा है, छाती के फूलने की, हांफने की, और उनकी गर्दन की मांसलता के जकड़ाव, और कभी कभी हर सांस के साथ उनके उदर के खिंचने की। तथापि रोगियों के श्वसन की गति हमेशा तीव्र नहीं होती है, और यदि वे लंबे समय तक पीड़ा में हों, तो वे थकान या श्रांति महसूस कर सकते हैं और उनकी श्वसन गति धीमी होना शुरू हो सकती है। इस वक्त पर वे थके हुए या नींद में भी दिखाई पड़ सकते हैं।
यदि आपको रोगी के श्वसन की चिंता हो तो उन्हें ठीक से बैठाएं या लेटाएं और ऑक्सीजन दें। सांस लेने का आंकलन और सहायता देने के बाद तीव्र श्वसन मूल्यांकन करें। कलाई में नब्ज जांचने से शुरुआत करें। यदि नब्ज बहुत तेज या कमज़ोर है तो यह चिंता की बात है। यदि आप कलाई में नब्ज महसूस नहीं कर सकते तो गर्दन या उसंधि में मुख्य नब्ज की जांच करें। यदि आप कहीं भी नब्ज महसूस नहीं कर पा रहे हैं तो तुरंत सहायता के लिए बुलावा दें। यदि वायुमार्ग में, सांस लेने में या रक्त संचार आंकलन में कुछ असामान्य पाया जाए तो रोगी को संभवतः बीमार वर्गीकृत करें। डॉक्टर माहा, रोगी के आंकलन में कौन से जीवनांक आप जल्द से पाना चाहते हैं?
मैं पांच जीवनांक जल्द से जल्द पाना चाहता हूं जिसमें हृदय गति, रक्तचाप, श्वसन गति, ऑक्सीजन संतृप्ति और तापमान शामिल हैं।
हमारे तीव्र आंकलन के संक्षेपण में हम रोगी के पास जाते हुए उनके सामान्य रूप रंग को देखते हैं, एवीपीयू स्केल के जरिए उनकी चेतना जांचते हैं, वायुमार्ग, सांस और रक्त संचार का आंकलन करते हैं और सारे जीवनांक नोट करते हैं। क्योंकि हम रोगी के आंकलन के लिए एक व्यवस्थित दृष्टिकोण का उपयोग कर रहे हैं, यह हमें साथ ही रोगी के बारे में सोचने की क्षमता देता है। डॉक्टर माहा, उपचार क्रम की शुरुआत में रोगी के बारे में सोचते हुए आप क्या निर्धारित करने का प्रयास करते हैं?
सही कहूं तो मैं यह स्थापित करने की कोशिश करता हूं कि रोगी संभवतः बीमार है या नहीं। स्पष्टीकरण देने के लिए जब मैं रोगियों को बीमार या ना बीमार मानता हूं, तो मैं यह सोचने की कोशिश करता हूं कि वे अगले कुछ मिनट या घंटों या दिनों में और बीमार होने या मौत के खतरे में हैं या नहीं।
मैं इस बात पर ध्यान नहीं देता कि उन्हें लंबे समय से कोई बीमारी है जो उन्हें आगे कुछ महीनों या सालों में कष्ट दे सकती है।
आंकलन के दौरान यदि हम देखते हैं कि रोगी के प्रारंभिक आंकलन में कुछ चिंताजनक असामान्यताएँ हैं तो हम जल्द ही कदम लेते हैं। डॉक्टर माहा, ऐसे क्या शीघ्र कदम हैं जो आप रोगियों के स्थायीकरण के लिए लेते हैं, यह जाने बगैर कि बीमारी के कारण क्या हैं या रोगी कितने बीमार हैं?
ऐसे कई तीव्र उपचार कदम हैं जो आप रोगियों को पुनर्जीवित करने या उनके स्थायीकरण के लिए ले सकते हैं। मैं अपना ध्यान मदद की मांग करके संसाधनों को एकत्रित करने पर, रोगी की सांस और रक्त संचार के लिए उन्हें ठीक से लेटाने, पूरक ऑक्सीजन देने और अंतःशिरा इंट्रावेनस लाइन को लगाने पर केंद्रित करता हूँ।
आइए संक्षेपण करते हैं। हमें तीव्रता से आंकलन करने, सोचने और कदम उठाने की आवश्यक है उन रोगियों के लिए जो हमारे लिए नए हैं और हम नहीं जानते कि वे बीमार हैं या नहीं, एवं उन रोगियों के लिए जिन्हें हम जानते हों परंतु उनकी स्थिति बहुत बिगड़ गई हो। हालाँकि, हम इन चीज़ों को एक साथ करने जा रहे हैं, एक ही समय में। हम रोगियों को संभवतः बीमार और बीमार नहीं में वर्गीकृत करेंगे। रोगी का उपचार करते समय, हम उनकी जाँच बार बार करेंगे क्योंकि उनकी स्थिति बदल सकती है। उनकी जाँच के दौरान, हम आंकलन करो, सोचो, कदम उठाओ की व्यवस्था का उपयोग करना जारी रखते हैं। धन्यवाद, डॉक्टर माहा, हमारे साथ जुड़ने के लिए। क्या आपके पास कोई अंतिम सीखने के बिंदु हैं?
जी, धन्यवाद। याद रखें, रोगियों की बात ध्यान से सुननी है। यदि वे आपसे कह रहे हैं कि कुछ गड़बड़ है तो अक्सर गड़बड़ होती ही है। विश्वास बनाने के लिए उनकी बात को सुने, अपनी चिंता व्यक्त करें और उनकी देखभाल करें और सहायता देने की कोशिश करें। और अंतिम तौर से कभी नहीं भूलें कि स्थायी रोगी अस्थायी हो सकते हैं। अतः यह अत्यावश्यक है कि आप अपने रोगियों की जाँच करें और करते रहें, खास तौर पर उपचार प्रदान करने के बाद।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।